हिरण्यमयेन पात्रेण सत्यस्यापेतम मुखम तत्वम पूषन पवणु सत्य धर्माय दृष्टये। अगर आपको righteousness, truthfulness, if you wanted to achieve that, and through those if you wanted to achieve the inner peace, accomplishment, satisfaction, तो जो परतें हमारे ऊपर सुनहरी डली हुई हैं, क्योंकि जो सच्चाई है भीतर की, वो सोने के पात्र के अंदर बंद करके रखी है और उस पर सोने का एक ढक्कन चढ़ा है। वो बाहर की दुनिया का दिखावा है, वो नाम है, वो पैसा है, वो पद है, वो पावर है, ज्ञान है, ये इतनी सारी परतें हैं जो हमें उस सत्य से दूर करे हुए हैं, जो कि असलियत है, यूनिवर्सल ट्रुथ। तो हमारे हजारों साल पहले ऋषियों ने ये खोजा कि ये परतें हम निकालेंगे तो हम सत्य तक पहुंचेंगे।
बहुत अच्छा।
तो बच्चों के साथ मेरे रिश्ते में मैंने ये कोशिश की और कि अपने, मैंने सबसे बड़ी बात बच्चों से सीखी, मैंने इसमें जो लिखा आपने पढ़ा कि मेरे भीतर के बच्चे से ये बच्चे जल्दी दोस्ती कर लेते हैं और मैं भी इनसे दोस्ती कर लेता हूँ इस नाते। तो दोस्तों के साथ जो गपशप है, दोस्तों के साथ जो समझ है, वही इस कहानी, इनमें कहानियाँ हैं। एक मैं सुना देता हूँ तो कुछ एक, हर कहानी के साथ एक थोड़ी सी भूमिका हमने लिखी है।
जी जी।
एक कहानी के पीछे जो बात है उसके पीछे आप उसे कवित्व कह सकते हैं, दार्शनिक बात कह सकते हैं। जिस बच्चे को हमने अभी श्रद्धांजलि दी, तीन बच्चों को, उनमें एक कालू कुमार है, जिसने एक बार जो छूटा था गलीचे में छः सात साल की गुलामी के बाद, जिसके छूटने पर उसने बताया कि जरा सी गलती करने पर मालिक पीटता था, लेकिन अगर घाव लग जाए या वो मालिक मार दे और उससे घाव लग जाए तो कोई दवा दारू करने के बजाय वो माचिस की तीली का पाउडर भर के उसको जला देता था। तो उसके पूरे शरीर में जलन के भाव थे। लेकिन वो बहुत ही बुद्धिमान, बहुत ही अच्छा बच्चा था, हमारे आश्रम में कई साल रहा और सबकी मदद करता था। तो जब प्रेसिडेंट क्लिंटन प्रेसिडेंट थे तो उस समय कैरी कैनेडी, जो आर एफ कैनेडी की बेटी हैं, उन्होंने एक किताब लिखी स्पीक ट्रुथ टू पावर। उसमें नेल्सन मंडेला हैं, ये हैं, दलाई लामा है वगैरह वगैरह। उसमें उस पचास मतलब पच्चीस तीस साल पहले उन्होंने मुझे भी उसमें एक पात्र चुना और मेरे ऊपर भी उसमें एक कहानी है इन लोगों के साथ। तो मैंने कहा कि मैं नहीं जाऊंगा। उनको मैंने लिख दिया कि जिन कारणों से मैं हूँ, मेरा अस्तित्व है, मेरा वजूद है, उनमें बच्चे हैं, तो किसी एक बच्चे को भेजूंगा। तो वो बड़े खुश हुए, उन्होंने कहा कि आप आइए लेकिन किसी बच्चे को ले आइए। तो कालू उसके लिए चुना गया और कालू वहाँ प्रेसिडेंट क्लिंटन ने देखा कि इन लोगों के, इतने बड़े लोगों के बीच में ये बच्चा बैठा हुआ है। बड़े लोग मतलब कई नोबेल लॉरिएट्स थे उस समय उसमें। I think it was nineteen ninety फाइव और सिक्स हाँ। तो उन्होंने पूछा कौन है? उसने कहा कि मैं तो एक साधारण बच्चा हूँ, आप दुनिया के सबसे ताकतवर आदमी हैं, आप मुझे बताइए कि आप हम जैसे बच्चों की पढ़ाई, उनका बचपन लौटाने के लिए क्या कर रहे हैं। तो उन्होंने सोचा कि शायद ये जो जिसके साथ आया है उसने समझा के भेजा होगा। तो उन्होंने कहा कि हाँ बेटा हम लोग ये कर रहे हैं, थोड़ा समझाया उन्होंने पीठ पे हाथ रख के उसे प्यार करके। तो उन्होंने कहा कि हमारे बाद जो भी आएगा वो भी ये काम करेगा। अब उनका आखिरी टर्म था, एक चार छः महीने बाद चुनाव होने वाले थे वहाँ। तो उसने कहा कालू ने कि देखिए बच्चों के बचपन को लौटाने के लिए, उनके चेहरे पर मुस्कान लाने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति बने रहना या अमेरिकी राष्ट्रपति होना ज़रूरी नहीं है। ये काम आप बाद में भी कर सकते हैं क्योंकि मेरे जैसे लोग तो अभी ये काम कर रहे हैं। उसने अपनी बात कही और उसका नतीजा ये हुआ कि एक सप्ताह के अंदर जब हम लौट रहे थे तो हमें एयरपोर्ट पर किसी एबीसी या सीएनएन में देखने को मिला कि प्रेसिडेंट क्लिंटन ने जो दुनिया में खासकर अफ्रीका के बच्चों के लिए जो अमेरिकी सरकार मदद देती थी उसको छः गुना बढ़ा दिया।
वाह, क्या बात है।
तो मुझे मेरे मित्रों ने कहा कि जब स्पीक ट्रुथ टू पावर, उन्हीं ने कहा कैरी कैनेडी ने, कि when a child speaks truth to power, have that courage, then the things change and that is an example now. तो हमें बड़ा अच्छा लगा। तो वो कालू हमारे साथ काम करता रहा, उसको आ, किसी बड़ी एडवर्टाइज कंपनी ने रखना चाहा, पैसा देना चाहा, नहीं उसने किया। उसने कहा कि मुझे जैसे मुक्त कराया गया है, मैं जब तक भाई साहब के साथ मिलकर देश के हर बच्चे को मुक्त करा के स्कूल में दाखिल नहीं करा देता, मैं कोई सरकारी या किसी प्राइवेट नौकरी में नहीं जाऊंगा, मेरे जीवन का उद्देश्य यही है। दुर्भाग्य ये रहा अनुपम भाई कि वो हमारे संगठन में काम करते हुए, हमारे एक मुक्ति कारवां एक है जो गांव-गांव में जाके लोगों के साथ वो बच्चे रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं और चेतना जगाते हैं उनको कि ये बुराइयां नहीं होना चाहिए, बाल विवाह, बाल यौन शोषण वगैरह। तो वो भी ये काम कर रहा था, बहुत ही अच्छा एक्टर था वो, आज नहीं है वो हमारे बीच में। तो मैंने उसकी कहानी जब लिखी, जिस वक्त उसकी मृत्यु का समय, उसे सांप ने काट लिया। आज मेरी अधलिखी मगर सबसे खूबसूरत प्यारी सी नन्ही सी सपने सी कविता को काल बनकर डस लिया जहरीले सांप ने। खुले आसमान को, सागर को, लहरों को, धरती को, पर्वत को, अभी अभी फूटी भोर की किरण को, गर्म गर्म आंधी को, ठंडी बयार को, भीतर से ज्वालामुखी बाहर फुहार को, और मेरी अधजली और मेरी अधलिखी नाजुक सी कविता को काल बनकर डस लिया जहरीले सांप ने।
मुक्ति के अर्थ को, सफलता के गर्व को, खुद पर विश्वास को, जीत के एहसास को, बचपन की परिभाषा को, आंदोलन की आशा को, और मेरी नन्ही सी प्यारी सी अधलिखी कविता को काल बनकर डस लिया जहरीले सांप ने। हवाओं में घुल चुकी मीठी सरलता को, प्राणों में बस गए सच्चे संकल्प को, चेहरे से कहीं चौड़ी निश्चल मुस्कान को, निश्चल मुस्कान को, छोटे से जिस्म में बड़े से इंसान को, गुलामी को, दुखों को, निराशा व घृणा को बार बार रौंद चुके धूल सने पैरों को, और मेरी अधलिखी अनकही नन्ही सी कविता को, कालू को काल बनकर डस लिया जहरीले सांप ने, जहरीले सांप ने काल बनकर डस लिया आज मेरी कविता को, आज मेरे कालू को। लेकिन मैं इससे अंत नहीं करना चाहता। इसमें ऐसी कहानियां हैं जो बच्चे बैठे हैं जिनके वजह से भारत का कानून बदला। बाल बच्चे घरों में bal majdoori कर, बा, घरेलू bal majdoori हमारे देश में कानूनी अपराध नहीं थी, लेकिन अशरफ जो दूसरा शहीद हुआ है हमारा, बीमारी में उसकी डेथ हुई, वो बड़ा होने के बाद डेथ हुई। लेकिन एक मालिक के जहाँ जब वो काम करता था, वो एक बड़े आईएएस ऑफिसर थे, एक मिस्टर खान, और उसने घर में बच्चे का बचा हुआ दूध पी लिया, भूखा था, तो उन्होंने कहा कि हमारे काम के, हमारे धार्मिक समझ के हिसाब से, विश्वास के हिसाब से इसको सज़ा मिलनी चाहिए चोरी की, तो उसको गरम-गरम तवे पे हाथ रख के जला दिया पति पत्नी ने मिलके। वो आईएएस ऑफिसर था जिस आदमी ने जलाया। तो हमने उस मामले को उठाया, कोर्ट में भी ले गए और कई तरह की चीज़ें हुई। लेकिन उसका परिणाम ये हुआ कि वहाँ कई लोगों ने, आ, कुछ धार्मिक लोगों ने, मौलवियों ने, कुछ पैसे वाले लोगों ने उसकी माँ को डराया, धमकाया। फूल जहाँ उसका नाम था, वो नहीं ढकी, नहीं, नहीं डरी, नहीं झुकी, पैसे उठा के उसने मुंह पे दे के मार दिए उन लोगों के। और जब वो अल्लाह मियाँ का दुआ, दुआई दे रहे थे वो लोग, तो उसने कहा कि अल्लाह का असली बंदा मेरा भाई है, मैं तुम्हारी बात नहीं मानती, तुम भले ही मेरे मौलवी क्यों ना हो। और वो नहीं मानी। अंत में वो लड़ाई लड़ी भुवन जी और हमारे, अ, वकीलों ने, और, अ, फुल्का जी भी यहाँ मौजूद हैं। वो सुप्रीम कोर्ट से भी जजमेंट हुए, लेकिन अंत में भारत सरकार को कानून में बदलाव करके घरेलू bal majdoori को पूरी तरह प्रतिबंधित करना पड़ा। इसका श्रेय उसको जाता है, अशरफ को।